आज हम बनाएंगे नारियल और ड्राइफूड के लड्डू जो कभी भी हम बना के खा सकते हैं और किसी भी तेहार में इसे हम बना सकते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है और ये फटा-फट से तयार हो जाता है हेलो दोस्तों मैं कलपना आप सब का सबते स्वाध घर इसमें हम दो कप नारियल का पॉडर एड़ कर लेंगे इसे हम अच्छे से दो मिनट तक के इसे भूंज लेंगे हमने इसे दो मिनट तक के भूंज लिया है अब इसमें हम मिल्कमेड याने की मिठाई मिट जो रिडी मिट मिलता है 200 ग्राम का उसे एड़ कर लेते हैं हमने द हमने इसे 2-3 मिनट तक अच्छा से पका लिया है नारियल और मिल्कमेट अच्छा से मिल गए है अब अब इसमें हम थोड़ी सी लाइची पॉडर एड़ कर लेते हैं और इसे भी हम अच्छी तईके से मिक्स कर लेते हैं हमने लाइची पॉडर को अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इसे एक जगे में अच्छे से जमा कर लेंगे और उसमें से हम एक तीहाई भाग जो होता है उसे अलग कर लेते हैं इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे अब हम बाकी का जो मिश्रन बचा है उसमें हम कलर एड़ कर लेते हैं आपके पर जो भी कलर हो यह एड़ कर लीजे मैं इसमें औरेंज कलर एड़ कर रही हूँ अब इसे हम अच्छी तरिके से मिक्स कर लेंगे हमने इसे अच्छी से मिक्स कर लिया है आपको दिखाई दे रहा होगा अब आई इसका कलर औरेंज कलर का हो गया है अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं अब हमने जो एक तिहाई फाग उठा के रखा था उसे भी ले लेते हैं इसमें हम ड्राइफूर एट कर लेंगे किश्मिश, काजू, पिस्ता आपके पास बादाम हो तो बादाम भी इसे काट कर हम इसमें एट कर लेते हैं और इसे अच्छी तईके से मिक्स कर लेते हैं हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसके हम छोटे छोटे लड्डू तयार कर लेते हैं इस आकार के हम फुर्ड़ो तयार कर लेंगे और यह कि मिश्रन से भी हम फी रट्डू तयार कर लेते हैं उसके अपर में लपिटते हुए हम इसे एक बड़ा लड्डू तयार कर लेंगे इसी तरीके से हम बाकी के भी लड्डू तयार कर लेंगे हमने सारे नारियल के लड्डू को तयार कर लिया है हमने 2 कप नारियल के पाउडर से 12 पिस नारियल के लड्डू तयार किये है अब हम नारियल का पाउडर ले लेते हैं क्या Mitsubishi इसमें आरियाल के लड्डु को अच्छे से कोड कर लें और इसको हम डेकोरेट कर लें इसी तरह से हम नार यके सारे लड्डु को कोड कर लेते हैं नारीयल के पॉडर में अब हमारे णारियल के लड्डु तयार हो गया है आप इसे घन में जरूर ट्राय करिए और हमारे वीडियो को शेयर करिए